GDS की भर्ती चल रही है तो GDS से संबंधित जानकारी भी आपको हम इस चैनल के माध्यम से प्रदान करते हैं। यहाँ पर जो एक सवाल ये आता है कि भाई क्या ये वैकेंसी के फॉर्म सभी को भरने चाहिए या नहीं भरने चाहिए, क्योंकि बहुत सारे डाउट लोगों के दिमाग में चलते हैं। ये प्योर गवर्नमेंट जॉब नहीं है, ये प्योर गवर्नमेंट वैकेंसी नहीं है। इससे रिलेटेड एक डिबेट हमने ऑलरेडी किया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा, क्योंकि इस चैनल पे हमने पहले जब GDS से रिलेटेड वैकेंसी आती थी तब हमने GDS से संबंधित बहुत सारे अपडेट्स इसमें दिए हैं इस चैनल के माध्यम से, और अगर आपने वो नहीं देखे हैं वीडियोस तो उसकी पूरी लिस्ट आपको यहाँ पर इस वीडियो के नीचे मिल जाएगी, वहां से जाकर आप वन बाय वन सारी जानकारी ले सकते हैं। GDS से रिलेटेड, इस पोस्ट से रिलेटेड, क्या ये गवर्नमेंट जॉब है या नहीं है, वो सारी जानकारी आपको वहां पर मिल जाएगी। ठीक है, अभी मेन मुद्दा ये है हमारा कि बहुत सारे लोग ये क्रिटिसाइज करते हैं, ये बोलते हैं कि यार ये अच्छी जॉब नहीं है, जैसा कि कुछ लोग कमेंट भी करते हैं। मेरा उनसे कहना सिर्फ इतना है कि देखो, ये जो वैकेंसी आई है ये आई है टेंथ बेस से, मतलब अगर आपने टेंथ किया हुआ है मिनिमम और टेंथ के बाद आपने एजुकेशन किसी कारण से नहीं कर पाए हैं तो आप इस फॉर्म को भर सकते हैं, क्योंकि क्वालिफिकेशन यहाँ पर टेंथ स्टैंडर्ड से लिया जा रहा है, पहला। दूसरी चीज ये कि कुछ ना करने से तो बेहतर है कि कुछ किया जाए। अभी लोग आज के समय में बेरोजगारी इतनी ज्यादा है, लोग कहते हैं भाई रोजगार नहीं मिल रहा, रोजगार नहीं मिल रहा। जब यहाँ पर आपको रोजगार मिल रहा है, जब यहाँ पर आपको किसी प्रकार की वैकेंसी आ रही है, तो मेरे हिसाब से तो आपको इस वैकेंसी से रिलेटेड इस फॉर्म को जरूर भरना चाहिए, ट्राई जरूर करना चाहिए फॉर्म को भर के। अगर आप S C S T category के हैं तो आपको इस पर किसी प्रकार का चार्ज भी नहीं लग रहा है, और अगर आप जनरल या ओबीसी के हैं तो आपको सिर्फ सौ रुपए का चार्ज लग रहा है। तो आप इस वैकेंसी को भर सकते हैं। और वैकेंसी फॉर्म, इस फॉर्म को भरने के बाद आप देखिए टाइम मैनेजमेंट होता है कि भाई आप डे टाइम पे इस जॉब को कर रहे हैं, साथ ही साथ अगर आप ऑनलाइन या डिजिटल कमाई से रिलेटेड पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हैं, अपना खुद का चैनल क्रिएट करना चाहते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें जो आप इसके समय के बाद भी कर सकते हैं। मतलब जो आपके ड्यूटी टाइम रहेगा उसके बाद जब आप फ्री रहेंगे तब आप बाकी का काम कर सकते हैं। तो ये टाइम अभी जो आपका है ये आप अपने इनकम को बढ़ाने का आपका समय है। आप एक से ज्यादा काम करके साथ में अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं और आप इस जॉब में काम करते करते भी अपने लिए एक नए नए रास्ते जो है तैयार कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से ये जो वैकेंसी आई हुई है ग्रामीण डाक सेवक की यानी कि GDS की, इन सभी के लिए अगर आप एलिजिबल हैं तो आपको 101% इसका Form भरना चाहिए। किसी भी प्रकार का डाउट ना रखें, ये वैकेंसी अच्छी है या अच्छी नहीं है, या गवर्नमेंट है या सेमी गवर्नमेंट है या नहीं है, आप इस जॉब को करते करते भी अपने लिए बहुत सारे ऐसे रास्ते हैं जो तैयार कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से तो आप सभी को जो एलिजिबल है उनको इस फॉर्म को भरना चाहिए।